नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news। SPN9news में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी को लेकर अगर बात की जाए तो समाजवादी पार्टी का जो यहां पर देखा जा रहा है प-, सीट शेयरिंग को लेकर जो मामला गड़बड़ा रहा था, अब वो क्लियर हो चुका है। चाहे कांग्रेस पार्टी हो या फिर यहां पर टीएमसी क्यों ना हो। इसी वक्त देखा गया है कि यहाँ पर एक अखिलेश यादव ने ममता बनर्जी से फोन पर बात की और यहाँ पर एक से दो सीटें देने की बात तय हो गई। कांग्रेस को लेकर भी यही जानकारी सामने आई, लेकिन एक पार्टी को लेकर अभी भी बात अटकी हुई है। RLD jayant chaudhary इंडी को छोड़कर एनडीए में गए, लेकिन jayant chaudhary के विधायक नाराज है। jayant chaudhary का सपोर्ट यहाँ पर नहीं कर रहे हैं। इसी बीच आपको बता दें कि यहाँ पर किसानों की नाराजगी भी देखने को मिल रही है। बताइए, जब पश्चिमी उत्तर प्रदेश का किसानों का सपोर्ट अगर आरएलडी को नहीं गया तो jayant chaudhary का क्या फायदा होगा एनडीए में जाने से। इसी बीच आपको बता दें कि jayant chaudhary की वापसी को लेकर चर्चा तेज हो रही है कि एनडीए से अब उनकी नाराजगी फिर से शुरू हो चुकी है। और दूसरी तरफ हम यहाँ पर बात करें jayant chaudhary की पत्नी Charuchauhdry, उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव के दौरान देखा गया था कि एक तरफ अखिलेश यादव, dimple yadav, तो दूसरी तरफ jayant chaudhary की पत्नी Charuchauhdry साथ-साथ जन, अ, सभाओं को संबोधित करते नजर आते थे। यहाँ पर Charuchauhdry जो है dimple yadav से यहाँ मुलाकात कर सकती है, उनसे माफी मांग सकती है jayant chaudhary की वजह से। jayant chaudhary ने अचानक से जो धोखा यहाँ पर दिया है इंडिया गठबंधन के साथ-साथ समाजवादी पार्टी अध्यक्ष अखिलेश यादव।